कानपुर में शुक्रवार को ही हिंसा और पथराव की घटना को लेकर के तमाम वीडियो अब सामने आ चुके हैं, लेकिन उसमें से जो कई वीडियो हैं जिसमें ये दिख रहा है कि कहाँ से ये इस पथराव और हिंसा की शुरुआत हुई है। इस वक्त हम आपको उसी जगह पर लेकर के आए हैं और ये दिखाने के लिए कि वो कौन सी जगह है जहाँ पर से इसकी शुरुआत हुई थी और यहीं पर से कुछ दूरी पर, मुश्किल से 50 मीटर की दूरी पर वो ठेला लेकर के पत्थरों वाला लाया गया जहाँ से पथराव किया गया। देखिए, इस वक्त हम जहाँ पर मौजूद हैं ये हमारे ठीक सामने है चंद्रेश्वर हाता। यहाँ पर जो है हिंदू समुदाय के लोग जो है इस पूरे जगह पर रहते हैं। यहाँ पर कई घर हैं और इसी जगह पर ये जो सामने जो है दुकानें हैं, ये जो सामने मकान है, यहाँ पर से कई वीडियो सामने आए हैं। क्योंकि जो हमने देखा है कि मुस्लिम समुदाय के लोग, दूसरे समुदाय के लोग रोड के दूसरी तरफ थे और वो इधर से गुजर रहे थे और उसी दौरान एक शख्स यहाँ पर सामने आता है, जैसा कि वीडियो में भी दिख रहा है, हाथ का इशारा करता है और उसके बाद में जो रोड के दूसरी तरफ से लोग जा रहे होते हैं, जो रोड के इस तरफ से लोग जा रहे होते हैं, वो अचानक कूद करके इस तरफ आते हैं और यहाँ पर पहले हंगामा शुरू होता है। पुलिस के कुछ जवान यहाँ पर होते हैं जो उनको रोकने की कोशिश करते हैं, लेकिन वो नहीं मानते हैं, लिहाजा थोड़ा सा बल प्रयोग किया जाता है और वो भागते हैं दूसरी तरफ, नई सड़क की तरफ आगे भागते हैं। लेकिन उसके बाद में एक बार फिर से बड़ी संख्या में लोग नई सड़क की तरफ से वापस आते हैं, उस तरफ से वापस आते हैं और सोशल मीडिया पर जो तमाम वीडियो चल रहे हैं उसमें ये दिख भी रहा है। वहाँ से वापस आने के बाद में एक ठेला उनके साथ में होता है, जो ठेला लेकर के वो कमो-, कमोवेश इस इलाके तक, यहाँ तक पहुँचते हैं और यहाँ से पथराव शुरू करते हैं दूसरी तरफ, हाथे की तरफ, जो सामने हाथा है। और यहाँ पर जो पुलिसकर्मी थे कुछ और जो, जो दूसरे समुदाय के लोग थे, हिंदू समुदाय के लोग थे, वहाँ पर उनके ऊपर जो है पथराव शुरू करते हैं। तो एबीपी न्यूज़ आपको Ground zero पर ला करके ये बताने की कोशिश कर रहा है कि जो तमाम वीडियो दिख रहे हैं जिसमें पथराव की घटना दिख रही है, जिसमें जो है उपद्रवी नज़र आ रहे हैं, वो वीडियो बने कहाँ से थे। वो वीडियो कमोवेश उसमें से काफ़ी सारे वीडियो इन जगहों से बने थे, इन ऊंची ऊंची इमारतों से, सड़कों से, इन्हीं जगहों से बने थे जहाँ पर जो मुस्लिम समुदाय के कई लोग हैं, जो आरोपी हैं, जिनको गिरफ्तार भी किया गया है, वो लोग दूसरे तरफ से सामने से आकर के लगातार पथराव कर रहे थे। और वहाँ पर भले ही पुलिस के भी कुछ जवान थे, लेकिन उस दौरान उनका भी कोई खौफ नज़र नहीं आ रहा था और पूरी घटना इसी जगह पर घटी है जहां पर इस वक्त हम मौजूद हैं। तो ABP news Ground zero से आपको वो तमाम तस्वीरें दिखा रहा है, वो तमाम जानकारी दे रहा है जो शुक्रवार को घटी हुई जो, जो हिंसा की घटना थी कानपुर में, उससे जुड़ी हुई है। हालांकि इस मामले में कई लोगों को गिरफ्तार किया गया है, लेकिन अभी भी कई लोग ऐसे हैं जिनकी गिरफ्तारी बाकी है और उम्मीद ये की जा रही है पुलिस और प्रशासन के द्वारा कि अगले कुछ घंटों के अंदर उन सभी आरोपियों को भी गिरफ्तार कर लिया जाएगा। सहयोगी कैमरा पर्सन मान के साथ अंकित गुप्ता, एबीपी न्यूज़, कानपुर।